नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MS Jadoun YouTube channel पर। दोस्तों, सबसे पहले आपको ये बता दूं कि ये वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पज के लिए बनाई गई है। इस वीडियो का आप गलत यूज ना करें। यदि आप इस वीडियो का मिसयूज करते हैं तो उसकी जिम्मेदारी आपकी होगी, हमारे यूट्यूब चैनल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। इसलिए इस वीडियो का आप गलत यूज ना करें। ये वीडियो ओनली एजुकेशनल पर्पज के लिए बनाई गई है।
दोस्तों आप देख रहे होंगे मेरे पास में ये mobile है और इस mobile का पैटर्न मुझे पता नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे तो मुझे इस mobile का पैटर्न बिल्कुल भी पता नहीं है कि इस mobile का पैटर्न क्या है। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप mobile का pattern lock तोड़ पाएंगे। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, आप mobile का pattern lock तोड़ पाएंगे। इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में pattern lock ज़रूर लिख दें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दें। अब मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि आप किसी भी mobile का लॉक कैसे तोड़ सकते हैं, वो भी pattern lock. हाँ दोस्तों, किसी भी mobile का लॉक तोड़ सकते हैं आप। वीवो, सैमसंग और ओप्पो, काफ़ी सारे mobile है, काफ़ी कंपनियों के mobile है, सबका लॉक तोड़ सकते हैं इस ट्रिक से जो मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूं कि इस mobile का pattern lock कैसे तोड़ेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे होंगे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देता है। तो मुझे इसका pattern lock बिल्कुल भी पता नहीं है कि इसका pattern lock क्या है, लेकिन आप इस mobile का लॉक तोड़ सकेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, मैं आपको कुछ ट्रिक बताने वाला हूँ, वो ट्रिक आपको फॉलो करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना होगा, <clears throat> जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे आपको कुछ पैटर्न बनाना है। यहाँ पर आपको जैसे कि मैं बता दूं, ऐसे जाना है, फिर ऐसे जाना है, ऐसे जाना है, ऐसे जाना है और फिर आपको नीचे आ जाना है और वापस से यहाँ पर जाना है और इसके बाद इस पर जाकर इस पर आ जाना है। हाँ दोस्तों, एक बार आपको ये करना है। इसके बाद में भी आप देखेंगे यहाँ पर pattern lock नहीं खुला, लेकिन दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ कि pattern lock कैसे खुलेगा। हम दोबारा यहाँ पर ट्राई करते हैं। यहाँ पर आपको जैसे कि ये है, इस पे जाना है, फिर आपको नीचे आना है, फिर आपको ऊपर जाना है, फिर आपको वापस नीचे आना है और आपको नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है, फिर आपको यहाँ जाना है, फिर आपको नीचे आ जाना है, फिर आपको ऐसे जाना है और फिर ऐसे आ जाना है। हाँ दोस्तों, आपको ये काम भी कर लेना है। दोस्तों आपको तीन बार करना पड़ेगा, जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे आपको फॉलो करना है। तीन बार आपको फॉलो करना पड़ेगा, उसके बाद में आपका mobile का लॉक टूट जाएगा। दोस्तों दो बार तो हमने कर दिया, तीसरी बार आपको क्या करना है, बीच में, बिल्कुल बीच में जाना है, फिर आपको ऐसे जाना है ऊपर, फिर आपको यहाँ पे साइड में जाना है, फिर आपको साइड में जाना है, फिर आपको नीचे आ जाना है, फिर नीचे आ जाना है, फिर नीचे आ जाना है और फिर यहाँ पर बगल में जाना है, बगल में जाने के बाद फिर बगल में जाना है और फिर यहाँ पर बीच में आ जाना है और यहाँ पर बगल में चले जाना है। दोस्तों यहाँ पर हम तीन बार ट्राई कर चुके हैं। यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ ट्राई अगेन इन 25 सेकंड, यहाँ पर लिखा हुआ है ट्वेंटी वन सेकेंड, तो यहाँ पर हम वेट करेंगे। उसके बाद में दोस्तों अब की बार आपके mobile का लॉक टूट जाएगा, क्योंकि दोस्तों तीन बार हम ये करते हैं उसके बाद में mobile का लॉक नहीं टूटता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एल बनाना है, जैसे कि यहाँ पर pattern lock है तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है, नीचे आ जाना है, फिर आपको लेफ्ट पे चले जाना है। यहाँ पर जाने के बाद में आपको आप देखेंगे यहाँ पर आपके mobile का लॉक टूट जाता है। तो इस तरीके से आप किसी भी mobile का लॉक, अपने mobile का लॉक या किसी भी व्यक्ति के mobile का लॉक आप तोड़ सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।